Welcome to my YouTube channel Stock Market Knowledge. दोस्तों अपना जो अगला टॉपिक है वो है stocks and their other and their characters. Yes, stocks और उसके बिहेवियर। यस यस स्टॉक्स के भी बिहेवियर रहते हैं। अभी आप सोचोगे ये ये कैसा टाइप का ये वीडियो जो है सर बना रहे हैं कि स्टॉक्स एंड देयर बिहेवियर. तो दोस्तों वही मैं आपको अभी डिटेल में बताऊंगा। जैसे जैसे हर एक इंसान का एक नेचर रहता है, हर एक इंसान इंसान का एक बिहेवियर रहता है, वैसे ही हर एक स्टॉक का एक बिहेवियर रहता है दोस्तों। यस, हंड्रेड परसेंट बिहेवियर रहता है। जैसे जैसे आप उसके बेसिक नॉलेज लेंगे, आप वीडियो सुनोगे मेरा, आपको नॉलेज आएगी, आपको बेसिक नॉलेज, फंडामेंटल, टेक्निकल टेक्निकल सब समझ में आ जाएगा, तो आपको समझ जाएगा दोस्तों कि स्टॉक का बिहेवियर कैसा रहता है। चलो अभी देखते हैं आगे, मैं आपको समझाता हूँ। आपके स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो एक चार्ट आ रहा है कोई एक्स वाई जेड स्टॉक का, तो आपको मैं दिखा रहा हूँ उसमें आप देख सकते हो कि ये नीचे की तरफ जा रहा है। आपको मैं ड्रॉ करके दिखाता हूँ। ये जो स्टॉक है ये नीचे की तरफ जा रहा है, आप देख सकते हो। यस, तो इसका जो ये बिहेवियर है डाउन साइड है, मीन्स ये स्टॉक फर्स्ट टू थ्री, ये आपको जो नंबर दिख रहे हैं आप यहाँ पे टच करता है, फिर सेकंड पे टच करता है, थर्ड पे टच करता है, पर ये ब्रेक नहीं करता है वो लाइन को, इसका मतलब वो डाउन ट्रेंड में है। तो ये उसका बिहेवियर है। यस दोस्तों, ये बिहेवियर है उसका। ये हो गया डाउन ट्रेंड का स्टॉक दोस्तों। अभी आपको और एक चार्ट दिखाता हूँ मैं, आप देख सकते हो ये है H D F C bank, आपको ऊपर लिखा हुआ दिखाई देगा। अभी इसका आप चार्ट देखिए, जब से वो लॉन्च हुआ है, I P O आया था उसका, जब से उसका चार्ट देखते हुए तो आपको ऊपर ही जा रहा है। वो क्यों ऊपर जा रहा है? क्योंकि उसका बिहेवियर ही है वो, थोड़ा बहुत नीचे गिरेगा फिर ऊपर जाएगा, थोड़ा बहुत नीचे गिरेगा फिर ऊपर जाएगा, भले उसको ब-, बड़ी बैड न्यूज आएंगे तो बड़ा नीचे गिरेगा पर ऊपर ही जाएगा। तो ये लॉन्ग टर्म चार्ट है उसका फाइव ईयर्स का, आप देख सकते हो कि ये ऊपर ही जा रहा है, तो ये इसका बिहेवियर है। और एक दोस्तों चार्ट आपके सामने खुल रहा है, वो है देखो आप देख सकते हो, पहले ये, पहले ये स्टॉक मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। पहले ये स्टॉक ऐसे ऐसे नीचे आया, पहले नीचे आया, फिर वापस ऊपर गया, फिर ये साइडवेज में घूम रहा है, वापस ऊपर गया, फिर वापस नीचे आया। तो दोस्तों इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि ये जो स्टॉक है ये साइडवेज में है, पहले नीचे फिर ऊपर फिर साइडवेज फिर ऊपर फिर नीचे, मीन्स इसका स्टॉक का ये बिहेवियर है, मीन्स ये बहुत वॉलेटाइल है, ये कभी भी नीचे आएगा फिर ऊपर आएगा फिर वापस साइड में घूमेगा फिर वापस ऊपर नीचे आएगा। इसका कोई फिक्स चार्ट का शेप नहीं है, इसका जो बिहेवियर है वो ऐसा ही है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे साइडवेज, फिक्स नहीं है। तो दोस्तों ये जो तीनों चार्ट बताए मैंने, साइडवेज ये अप ट्रेंड में, ये बिहेवियर है H D F C bank का। ये जो एक्स वाई जेड स्टॉक है इसका बिहेवियर है कि ये नीचे ही जाता है, ये पूरा टर्म और साइकिल चर्न है इसमें। तो इसमें कैसे है दोस्तों, अगला पॉइंट जो है कि हमें स्टॉक का कैरेक्टर कैसे पहचानना है और कौन से स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए। स्टॉक का कैरेक्टर सबसे पहले हमें देखना है दोस्तों कि पहले तो हमें देखना रहता है कि कौन सी कंपनी में अपन हम लोग हाथ डाल रहे हैं, मीन्स लार्ज कैप है, मिड कैप है या स्मॉल कैप है। क्योंकि स्मॉल कैप और मिड कैप का लगभग आप जितने भी चार्ट खोल के देखोगे फाइव ईयर्स का, तो आपको टूटे फूटे ही मिलेंगे, कोई अप ट्रेंड में नहीं मिलेगा और कोई डाउन ट्रेंड में भी परफेक्ट नहीं मिलेगा, वो साइडवेज में ही रहेंगे या अप डाउन अप डाउन करते रहेंगे। अगर आप लार्ज कैप के दोस्तों स्टॉक खोलते हो तो आपको उसमें फिफ्टी परसेंट तो आपको अप ट्रेंड चार्ज मिलेंगे ही मिलेंगे। तो ये तो बात बात क्लियर हो गई कि आपको अप ट्रेंड वाले मीन्स लार्ज कैप में ही इन्वेस्ट करना है, बराबर है क्या नहीं? फिर आप जब चार्ट खोलोगे तो आपको उसमें उनका कैरेक्टर समझ जाएगा। जो फाइव इयर्स का चार्ट खोलोगे तो उसमें समझेगा। वन ईयर का नहीं देखना है दोस्तों, फाइव इयर्स का देखना है लॉन्ग टर्म के लिए। और दूसरी बात ऐसा है कि जब आपको अगर गुड क्वालिटी अगर स्टॉक चाहिए तो वो अप ट्रेंड में ही रहता है, बराबर। अगर वो डाउन ट्रेंड में है तो उसको मतलब वो बैड क्वालिटी स्टॉक है। और साइड वेज में तो हमें इन्वेस्ट ही इन्वेस्ट ही नहीं करना है, क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट लायक नहीं है, क्योंकि वो ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है। तो हमारी इन्वेस्टमेंट वो उतने साइड वेज में ही खेल रही है या फिर वॉलेटिलिटी में ही खेलेगी। तुमको हर एक हर एक वक्त लार्ज कैप के स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करना है, मीन्स आपको कुछ प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि वो सब जितने भी बड़ी कंपनी है उसके मार्केट कैप भी बहुत बड़े रहते हैं। तो दोस्तों ये जो STOCK MARKET स्टॉक का जो मैंने आपको कैरेक्टर्स बताए, तो आपको ये लर्न करना है। लर्न कैसे करोगे? आपको हर रोज़ twenty, twenty five, fifty charts आपको ओपन करके देखने हैं अच्छे अच्छे कंपनीज़ के, किसके अप ट्रेंड में है, तो वही कंपनी में आपको एक लिस्ट बनानी है, आपको उसके अंदर ही इन्वेस्ट करना है, उसके बाइंग लेवल देखना है, कहाँ पे बाय कहाँ पे सेल करना है, और लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हो तो कहाँ पे बाय बाय कर रहे हो, ज़्यादा हाई पे तो बाय नहीं कर रहे हो, आपको लो पे ही बाय करना है। वो हिसाब से आपको सब देख के स्टॉक की गुडविल देख के आपको इन्वेस्ट करना है। तो दोस्तों ये था हमारा स्टॉक के जो कैरेक्टर्स के ऊपर वीडियो। दोस्तों कैसा लगा? अगर लगा हो लाइक तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।